Okay, let's solve this JEE Main 2023 8 April morning shift question. तो क्वेश्चन पूछा है कि the correct order of electronegativity for given element is. तो इसके लिए जो आपको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसके वैल्यू है, ओके, सभी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के वैल्यूज़ है वो याद कर लो तो अच्छा है, समझ लो तो भी अच्छा है, ठीक है। तो इतने वैल्यूज़ है, इफ़ यू कैन जज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर पीरियड वाइज आओ तो इंक्रीज़ होती है, नीचे जाओ तो डिक्रीज़ होती है, ओके। तो ये कॉन्सेप्ट तो पता ही होगा। सो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे Carbon, phosphorus, astatine and bromine चार वैल्यूज़ हमें यहाँ पे दिए हैं, ओके। तो इनको अगर यहाँ पे ऑब्जर्व करें हम, ओके, पहले रिलेटिवली समझ लो कि कैसे हम उसको वैल्यूज़ याद नहीं है तो कैसे फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पे Carbon हो गया, यहाँ पे फॉस्फोरस हो गया, ठीक है, then fluorine, chlorine, bromine, iodine and then उसके नीचे एस्टेटाइन। तो ये जो फ्लोरीन वाला ग्रुप है वो तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ओके। तो ब्रोमीन को तो पहले आना ही है, ओके, तो इसका यहाँ पे रैंक वन लग जाएगा, ऑलराइट। रही बात ये सेकेंड पीरियड की, तो उसमें जो Carbon है नीचे आएंगे तो कम होगी, तो Carbon है वो सेकेंड रैंक ले जाएगा, ओके। रही बात फॉस्फोरस और एस्टेटाइन की, उसका वैल्यू जज करना मुश्किल है, बट ब्रोमीन और Carbon से ऑप्शन भी आपको पता चल जाएगा। अगर वैल्यू से चेक करो तो Carbon का जो वैल्यू है वो 2.5 है, ओके, फॉस्फोरस का वैल्यू 2.1 है, फिर ब्रोमीन का 2.8 है, ये तो पूरा इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप ही है हेलोजन, और एस्टेटाइन का करीब 2.4 समथिंग होगा इफ़ वी जज, आयोडीन का 2.5 इसलिए। तो अभी ऑर्डरली अरेंज करो तो bromine, Carbon, astatine and phosphorus, तो इस तरह से, बट अकॉर्डिंगली लॉजिक लगा के भी सवाल हो सकता है। ऑलराइट, तो option B will be the right answer.